भारतिये जंता पार्टी इस देश के हर संसाधन, हर संस्थान, हर संस्था पे कबजा करना चाहती है, पहले CBI, ED और Income Tax बने नए फ्रंटल, अब लगता है SBI बन गया है, काले धन के गोरक धन्दे को कौन पन अपने दे रहा, क्यों SBI पर दबाओ बनाया जा रहा, ऐसा क्या ह अगर चुनाओं के पहले ये नाम सामने आ गया, क्या ये भांडा फूट जाएगा कि चंदा लेकर कौन सी नीती बनाई गई, क्या ये सच सामने आ जाएगा कि चंदा लेकर किसके खिलाफ जाच बंद करी गई, क्या ये सच सामने आ जाएगा, चंदा ना देने पर किसके ख जाच बिठाई या जाच बंद करी उसके एवज में कौन सी नीती बनाई इसका फैसला जनता करेगी। देने के लिए पाच महीने का समय क्यों चाहिए ये तो एक क्लिक ऑफ बटन पर होना चाहिए हमारा दूसरा सवाल ये है कि SBI को एका एक जब अवधी जिस दिन देना था उसके 24 घंटे पहले SBI क्यों जागा क्या SBI को 25 दिन का टाइम लग गया ये सोचने में कि उनको कितना वक्त लगेगा और ये एक बड़ा सवाल है एक और सवाल है और इसका मैंने उलेक भी किया कि 48 करोड अकाउंट, 6,000 करीब ATM, 23,000 करीब ब्रांचेज होने वाले SBI को 22,000 महज अकाउंट के लिए 5 महीने चाहिए ये कितना हास्यास्पद है SBI पर प्रेशर कौन बना रहा है इस आर्थिक अन्यमित्ता को इस काले धन के गोरक धन्दे को कौन पन अपने दे रहा था क्यों SBI पर दबाओ बनाया जा रहा है, ऐसा क्या हो जाएगा अगर चुनाओं के पहले ये नाम सामने आ गए और सवाल ये उठता है कि क्या लोगों को लोगतंत्र में ये जानने का हक नहीं है कि कौन किस पार्टी को कितना और कब चंदा दे रहा है जिससे वो देख समझ कर वोटिंग के पहले अपना मन बना सके ये पूरा गोरक धन्दा है, अलायांस अब SBI के साथ की गई है हम लोग शुरू से कह रहा है कि भारतिय जनता पार्टी इस देश के हर संसाधन, हर संस्थान, हर संस्था पे कबजा करना चाहती है पहले CBI, ED और Income Tax बने नए फ्रंटल, अब लगता है SBI बन गया है और समझना जरूरी है कि कितना भी शड्यंत्र SBI और सरकार मिलकर रच ले मोदी जी ने किस से कब कितना पैसा लिया और उसके एवज में जाच बिठाई या जाच बंद करी उसके एवज में कौन सी नीती बनाई इसका फैसला जनता करेगी क्योंकि जनता सब देखती और सब समझती है यहाँ पर यह बताना जरूरी है कि भारतिये जनता पार्टी शुरू से असहज थी 2017 में जब यह स्कीम आई और पिछले वित्य वर्ष के अंत तक 31 मार्च 2023 तक करीब 12,000 करोड रुपए इलेक्टोरल बॉंड के माध्यम से पुलिटिकल पार्टी को मिले जिसमें दो तिहाई अकेले भारतिये जनता पार्टी को मिले करीब 65,000 करोड रुपए भारतिये जनता पार्टी को मिले और करीब 9% about 1,000 करोड रुपए से थोड़ा जादा कॉंग्रेस को मिले तो भारतिये जनता पार्टी चिंतित थी चिंतित इसलिए थी क्यूंकि अगर लोगों का नाम सारविजनिक हो गया तो पता चल जाएगा कि कौन सा मित्र कितना दे रहा था, क्यूं दे रहा था यहाँ पर आपको एक और रिपोर्ट का की याद दिलानी जरूरी है एक रिपोर्ट आई थी न्यूज लॉंडरी और न्यूज मिनिट ने करी थी उन्होंने कहा था 30 ऐसी कंपनियों का नाम सामने आया है जिन्होंने 335 करोड 2018-2023 के बीच में भारतिये जंता पार्टी को दिये इनके खिलाफ कारवाई हुई थी चाहे वो income tax हो, CBI हो या ED हो इसमें से 23 कंपनिया ऐसी थी जिन्होंने कभी इसके पहले चंदा नहीं दिया था तो क्या ये quid pro को था, क्या नाम आने से पता चल जाएगा कौन चंदा दे रहा था, क्या नाम आने से पता चल जाएगा किस समय चंदा दिया गया क्या ये भांडा फूट जाएगा कि चंदा लेकर कौन सी नीती बनाई गई क्या ये सच सामने आ जाएगा कि चंदा लेकर किसके खिलाफ जाच बंद करी गई क्या ये सच सामने आ जाएगा कि चंदा लेकर किसके खिलाफ जाच खोली गई चंदा लेकर बंद कर दी गई तो चंदा का भांडा फोड़ हो जाता इसलिए SBI का कहना है कि हमें 2024 30 जून तक का वक्त चाहिए चुनाओ निपड जाएगा चुनाओ के पहले आ गया तो जो हम कह रहे हैं सूट बूट की सरकार जो हम कहते हैं मित्रों की सरकार जो हम कहते हैं कि कुछ ही लोगों के लिए नीती निर्माण होता है वो दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा लेकिन जनता को इतना मूर्ख क्यों समझा जाता है जब जब सच दबाने का प्रयास होगा तो जनता पूरा सच समझती है जनता जानती है कि अगर आपके खाते अगर आपके खजाने एक दो व्यक्ती पैसों से भर रहे हैं तो ये सरकार और इस देश का प्रधान मंतरी उन्हीं लोगों की गुलामी करते हैं उन्हीं लोगों के लिए नीतिया बनाते हैं जाता है लगातार उलंगन हुआ है हम जानना चाहतें कि उलंगन क्या था हम जानना चाहतें उस एड में क्या गलत था वो समक्रिप्स हता दिया गया है तो मेरा अपना मानना है कि जो social media platforms मेरा अपना मानना है जो digital media platform है Google जैसे पारदर रखते हुए वो जरूर बताएं कि भारतिय जनता पार्टी ने क्या किया और अपने ही नियम कानून का को माने और उसका उलंगन ना करें ये एक विडंबना है कि इस देश की डेमोकरसी में इस देश के लोकतंत्र में मुख्य विपक्ष के अकाउंट को बैंक अकाउंट को फ अगरतार उलंगन करती रहती है अब यहां पर सामने आ रहा है कि गूगल एड्स में भी उलंगन हुआ है और उनके अड्स चलते रहते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि इन लोगों को इस देश के लोकतंत्र के जो नियम और कानून है उसके दाएरे में रहकर काम करना है 24 से पहले इस मामले को कैसे देखती है क्योंकि चाइनीज प्रिमियर को आज तक उन्होंने बढ़ाई नहीं दिये और पाकिस्तान को पाकिस्तान और चाइना से मोधी जी का बड़ा लगाओ है भाई आपको इसमें इतना हत्परव क्यों है आप भूल रहे क्या कि वह लग और लपके लपके चले गए थे बिर्यानी सिवाई भगवान जाने क्या खाने नवाज शरीफ के ही तो घर गए थे आप भूल गया किसी को पता ही नहीं था कैबिनेट में मुझे याद है 25 दिसंबर या 24 दिसंबर का दिन था एक उन्हीं के मंतरी के हाँ बोच था मैं तब होती थी वहाँ पर वित्मंत्री अरुंजेटली जी बैठे हुए थे भगवान उनकी आत्मा को शान्ती दे हम लोगों ने पूछा आपको पता है उन्हें का मुझे तो नहीं पता है और वहाँ लपके हुए पाकिस्तान चले जाते हैं पाकिस्तान के ISI को पहली बार इस दे पीने और शैनाई सुनने मोधी जी गए थे आप बैठे साबर मती के तट पर जूला जूलते हुए अपने किसी दोस्त के साथ मोधी जी ने जूला है मोधी जी ने अपने दोस्त को सबसे बड़ी क्लीन चिट दी और वही दोस्त बार बार कहता है उन्निस उन्निस लेवल की कोर कमांडर की टॉक पे चाइना का पीयले क्या कहता है आपका प्रधान मंत्री कहता है कोई घुसा हुआ नहीं है हमारे 20 जाबाजों की शहादत होगी बड़ा प्रगार संबंद है बड़ा गहरा संबंद है बहुत दोस्ती है बहुत प्रेम है आप लोग नाहग भोले हैं का थाय चीन से एक हाथ पर पाकिस्तान से दूसरे हाथ पर